सुप्रभात चात्रो आज वचन की बारे में आपको मैं बताती हूँ वचन का परिबाशा परिबाशा मतलब है अर्थ यहां आप वचन का अर्थ देखेंगे उके शब्द का जिस रूप से उसकी संक्या में एक या एक से अधिक होने का पता चलता वो उसे वचन कहते है वचन वचन की बेद वचन में कितना बेद है वचन में दो प्रकार है कितना प्रकार है दो प्रकार पहला एक वचन दूसरी बवचन अब हम एक वचन का परिबाशा बताती हूं परिबाशा मतलब है आर्थ एक वचन का आर्थ जिस शब्द के रूप से एक होने का पता चले उसे एक वचन कहते हैं देखिए एक वचन कार्थ यही है जिस शब्द के रूप से एक होने का पता चले उसे हम एक वचन कहते हैं जैसे मतलब है उदाहरन कपड़ा बाल्टी चिडिया पुस्तक घड़ी बच्चा गोड़ा आदी कपड़ा बाल्टी चिडिया पुस्तक घड़ी बच्चा गोड़ा आदी आदी मतलब है एक्सेट्रा और वैसे ही बवचन का अर्थ अभी आपको बताती हूं जिस शब्द के रूप से अधिक होने का पता चले उसे बहु अचन कहते हैं देखिए यही है एक उचन का अर्थ क्या है जिस शब्द के रूप से एक होने का पता चले उसे एक उचन कहते थे न ऐसे ही बहुँआचन जिस शब्द के रूप से अधीक होने का पता चले उसे हम बहुँआचन कहते है You can understand by our children वैसे ही जैसे हम एक उचन का जैसे देखे है न वैसे ही जैसे बहुँआचन के बताती हूँ जैसे मतलब है उदाहरन आपको पहचान है बच्चे, पुस्तक, फसले, लकडिया, चादरे ओकी देखो कपड़ा, बाल्टी, चिडिया, पुस्तक, गड़ी, बच्चा, गोड़ा वैसे ही यहाँ देखो बच्चा, यही है कुछ है ने, यहाँ बच्चे, पुस्तक, पुस्तके फसल, फसले, लकड़ी, लकड़िया, चादर, चादरे, वैसे ही बच्चन में अधिक होने का पता चलता है वही बच्चन कहते हैं ओकी आउर एक वच्चन से बच्चन कैसे बदलता हैं? वो शब्दों के हम आपको मैं जानकर देशकती हूं एक कोचन से बहुचन कैसे बदलते हैं देखे लड़का यही है एक कोचन एक लड़का है कितना एक एक है न इसलिए एक कोचन कहते हैं लड़के या एक से ज्यादा अधिक शब्द का अर्थ है इसलिए बहोचन कहते हैं लड़का, लड़के बहन एकी बहन इधर बहने या अधिक एक से अधिक बहने इसलिए बहने आंक, आंके सडक, सडके पुस्तक, पुस्तके बात, बाते बेटा, बेटे गोड़ा, गोड़े आपको मालम हो रहा है समझा रहा है आपको दिमाग में ले रहे हैं एकोचन और बहोचन गोर से देखना है कैसी? देखो, लड़का बहन बहने आंक, आंके सडक, सडके पुस्तक, पुस्तके बात, बाते बेटा, बेटे गोड़ा, गोड़े वैसे ही एकोचन से बहोचन बदलने का यही नियम है हम पीछे क्या देखे हैं? एकोचन से बहोचन बदलने का शब्दों के लिए हम आपको जान कर दिये सकी हो अब ही हम बहोचन से एकोचन कैसे ये बहुँचन शब्द ये कोचन कैसे बदलते हैं वही हम आज आपको बोलती हूँ केले केला कन्याए कन्या कविताए कविता अध्यापिकाए अध्यापिका नदिया नदी थालिया थाली दातूये दातू यही देखो यही है बहुँचन शब्द यही है बहुँचन शब्द यही बनते हैं वैसे केला, केले, केला, कन्या ये, कन्या, कविता ये, कविता, अध्यापिका ये, अध्यापिका, नदिया, नदी, थालिया, थाली, अंगोटिया, अंगोठी, दातु ये, दातु, ऐसे ही, एकोचन और, एकोचन से बहोचन बन सकते है, एकोचन से बहोचन, बहोचन से ऐसे ही हम शेब्दों को बदलना करना है ओके